कॉंग्रेस के रास्टे अध्यक्ष के पद पर होने वाले चुनाओं की तारीखें जीव जीव नजलीक आती जा रही हैं कॉंग्रेस का जो सियासी पारा है वो चड़ता जा रहा है सियासी पारे के गर्माने के शुरुवात हर बार होती है राजिस्थान से राजिस्थान वो राज्य जहां कॉंग्रेस पार्टी की सरकार है और सियासी पारे के गर्माने की शुरुवात होने के मुख्य वज़ा है वहां के दो धड़े एक अशोग गैलोद जो मुख्यवंत्री है दूसरा पुर्वो उप मुख्यवंत्री रहे सचिन पाइलिट का धड़ा ये दो धड़े हैं जिनकी वज़े से ये सियासत अक्सर गरम रहती है अक्सर चर्चाओं का बाजार जो है वो कॉंग्रेस के अध्यक्ष पद के चुनाओं से जादा इन दोनों की खेमेबाजी को ले करके रहता है अब अशोक गहलोत के एक बयान से कुछ नए इसारे निकल करके सामने आए दरसल ये इसारा है एक पद को ले करके जब अशोक गहलोत ने ये बात कही कि जो रास्टी अध्यक्ष का चुनाओं है वो कोई भी लड़ सकता है मुख्यमंत्री का पद इससे संबंध नहीं रखता है इसके दाइरे में ये पद नहीं आता है दरसल अशोक गहलोत का नाम जब से कॉंग्रेस पार्टी की रास्टी अध्यक्ष पद के लिए चल रहा है तब से इस बात की चर्चा जोरोपर है कि अब सचिन पाइलेट के हाथ मिरारिस्थान की कमान आ सकती है सचिन पाइलेट के जो समर्थक हैं वो लगातार इसीच की मांग भी कर रहे है अब बीते निनों पुसकर में जब एक कारेकरम का आयोजन हुआ था उस दोरान सचिन पाइलेट के समर्थकों ने अशोग गहलोत के खेमे के माने जाने वाले दो मंत्रियों अशोग चंदाना और सकुंतला रावत के उपर बोतले फेकी और सचिन पाइलेट की जंदावाद के नारे भी लगाये थे कि बाद में सचिन पाइलेट के खेमे से बयान आया था कि ये सारा ही जो साजिस्ट थी वो सचिन पाइलेट के खेमे और सचिन पाइलेट को बदनाम करने के लिए रची गई थी कॉंग्रेस के राश्टे अब्रेक्षपत के चुनाओ की जो बात है उसमें दरसल अशोग गहलोत का अब ये जो बयान आया वो बयान उस बयान की प्रतक्रिया के तौर पर देखा जा रहा है जिसमें सचिन पाइलेट ने ये बात कही थी कि कॉंग्रेस में एक व्यक्ति एक पद वाला का प्रचलन है और एक व्यक्ति के पाद एक ही पद रह सकता है एक से जादा पदों पर वो नहीं रह सकता इसके बाद से अशोग गहलोत का ये बयान का आना ये माना जाने लगा है कि अशोग गहलोत दिल्ली में रह करके और आजिस्थान की सत्ता चलाना चाहते हैं अशोग गहलोत नहीं चाहते हैं कि मुख्यमंत्री सचिन पाइलेट को बनाया जाया, वो किसी भी कीमत पर सचिन पाइलेट को मुख्यमंत्री बनाने के लिए तयार नहीं होंगे, चुकि शुरुआती दोर से ही लगातार इस शीच को लेकर के चर्चाएं रही है, लगातार इस शीच को लेकर के विवाद रहें, सचिन पाइलेट और अशोग गै करने को कहेगा, वो करेंगे, कुछ ऐसा ही दावा अचस बीट भी लगातार कर रहें, उनका भी कंट के काम करेंगे, बलकि को पूर्थी नहीं करेंगे, पूर बेन भी अयाँ सान कर रहा है, स्ब्सिंडने काम किया है, पूर्थी जीते या हारे, कई अलग मेडिया тоकि ए दिये हुए बयानों में दिये हुए इंटर्वियों में सचिन पाइलिट इस तरीके की बात करते हुए सुने जा सकते हैं अशोग गैलोद भी कुछ इसी तरीके की बात करते हैं जब भी रास्ते अध्यक्षपत पर बात होती है वो यही कहते हैं कि वो राहूल गांधी के अब अशोग गहलोट दिली में हैं यह इत्टिफाक की बात है कि सचन पाइलेट भी समय दिली में हैं दरसल असोग गहलोट के लिए माना जा रहा है कि आप वो अपना नामांकन कर सकते हैं हालाकि अभी तक इस तरीके की कोई आदिकारी सूचना नहीं है क्योंकि अगर पाइलेट और अशोक गहलोत के बीच में एक व्यक्ति एक पद का ये जो विवाज शुरू हुआ है जो ये बयान सामने आया है दोनों के बयानों को अलग-अलग माइने निकाले जाने शुरू हो गए हैं ऐसे में एक बड़ा सवाल यह उपने लगा है कि क्या अशोक गहलोत क अशोक गहलोत की जो ये बाचीत है सचिन पाइलेट की जो दोनों के खेमें हैं उनकी जो मांगे हैं उनको देखा जाए तो ये जो सवाल है वो बेहत गंभीर रूप में सब के सामने खड़े होते हैं दरसल अगर इन सवालों के माइने तलासे चाहें तो ये भी हो सकते हैं कि अगर अशोक गहलोत का इसारा सही है जो अशोक गहलोत कह रहे हैं कि वो दिल्ली के दिल्ली में बैठ करके राजिस्थान की सत्ता चलाना चाहते हैं जिस तरीके का इश इसे सचिन पाइलेट अंधिजार कर रहे हैं जब विदान सभा चुनाओं में सचिन पाइलेट के अधिक्ष्टा में पार्टी को जीत मिली थी तो ये माना जा रहा था कि सचिन पाइलेट राजिस्थान के इलिए मुख्यमंत्री होंगे पर बाद में अशोग गहलोत बना दि हैं और उनके बहत करीबी माने जाते हैं ऐसे में देखना ये भी होगा कि सचिन पाइलेट क्या इस बार भी मुख्यमंत्री का पद ना मिलने पर उसी तरीके से कॉंग्रेस पार्टी में रह पाते हैं जिस तरीके से रहने का वो दावा कर रहे हैं या फिर उनके समर्थक जो एक बार और तूट हो सकती है चुकि कॉंग्रेस पार्टी के जो सचिन पाइलेट के साथ के तमाम नेता थे फिर चाहे हो जो तरह देते सिंधिया की बात हो या इस तरीके के जो दूसरे नेता जो रहुल गांदी के बेहत करीबी रहें उनमें से कईयों ने कॉंग्रेस पार के और फिर नई पार्टी बनाएं कुल मिला करिये है कि अगर अशोग गैलोट के सारे को सच माल लिया जाए तो फिर ताह है कि पार्टी में तूट हो सकती है संभावना ज्यादा इसी चीज़ की है कि पार्टी तूटेगी या फिर सचिन पाइलेट को कॉंग्रेस का सिर्ष नेतर तो किसी भी बड़े नेता को मना पाने में काम्याब नहीं हो पाया है कई नेता जो दसकों से कॉंग्रेस पार्टी के साथ जुड़े हुए थे वो कॉंग्रेस का साथ छोड़ करके गए है हालिया उधाराण गुलाम नभी आजात के तोर पर लिया जा सकता है चुकि केमर की सरकार में मंत्री रहे, जम्मो कश्मीर में मुक्य मंत्री रहे, लंबे समय से करिब करिब पचास सालों से जादा की पांस दिसक से जादा क्या साथ उनका कॉंग्रिस का रहा, इसके बावजूद भी उन्होंने राहूल गांदी पर कई यारोप लगाते हुए कॉंग्र है कि राजस्थान की राजनीत में घमासान दिखाई देगा राजस्थान की राजनीत के इस घमासान का असर ये भी तह है कि रास्टी राजनीत में भी पड़ेगा जिससे सबसे ज़्यादा प्रभावित होगी कॉंग्रिस पार्टी देखना होगा कि कॉंग्रिस पार्टी इस प्रभाव से कैसे खुद को बचा पाती है तूट की संभावनाओं से संभावनाओं उपर कितना वो लगाम लगा पाती है और कैसे साथती है दोनों निताओं के इस अदावत और खेमेबाजी को दन्यवाद